हेलो बच्चों, आज हम हिंदी पढ़ने जा रहे हैं पाठ नौ। पाठ का नाम है पिचकारी। इसके कवि हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। इसके कवि हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। इस पाठ में कवि ने क्या बताया है, आइए हम देखते हैं। इसमें यह बताया गया है कि सभी भेदभाव को भूलकर एकता की भावना रखना है। आइए हम पाठ शुरू करते हैं। अगर कहीं मिलती बंदूक, उसको मैं करता दो टूक, नली निकाल बना पिचकारी, रंग देता यह दुनिया सारी। कवि कह रहे हैं, अगर मुझे कहीं से बंदूक मिलती तो उसको मैं दो टुकड़े करके उसकी नली निकाल कर पिचकारी बना के इस दुनिया को रंग देता, इस सारी दुनिया को मैं रंग देता। कौआ बगुला जैसा होता, बगुला होता मोर, लाल लाल हो जाते तोते, होते हरे चकोर। कवि क्या कह रहे हैं, कौआ बगला बगुला जैसा भी हो, बगुला होता मोर, लाल लाल हो जाते तोते, होते हरे चकोर। कौआ बगुला सबको एक रंग में मैं रंग देता और बगुला बगुला को मैं मोर बना देता। सभी को लाल लाल, तोते को मैं लाल लाल कर देता और चकोर चकोर को हरे कर देता। बत्तख नीली नीली होती, पीले पीले होते बाज, एक दूसरे का मैं फौरन रंग बदलता आज। कवि क्या कह रहे हैं, बत्तख नीली नीली होती, बत्तख को मैं नीला नीला कर देता और पीले पीले बाज, बाज को मैं पीले रंग से कर देता। एक दूसरे का मैं फौरन, फौरन मीन्स तुरंत, एक दूसरे का मैं तुरंत रंग बदल देता आज। भेद भूलकर सारे पक्षी एक ताल में गाते, शत्रु भाव को दूर भगाकर नया रूप अपनाते। कवि कह रहे हैं, भेद भूलकर सारे पक्षी, सारे पक्षी भेद भूलकर एक ताल में गाते और शत्रु भाव को दूर भगाकर, शत्रु की भावना को दूर भगाकर एक नया रूप देते। फिर जंगल के बीच खड़ा हो ऊंचे स्वर में गाता, जनगण मन अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता। कवि क्या कह रहे हैं कि जंगल के बीच खड़ा होके फिर मैं ऊंचे स्वर में गाता, जनगण मन अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता। आगे हम अभ्यास देख, स्वाध्याय देखेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। पहला प्रश्न है, बंदूक से क्या बनाई जाएगी? बंदूक से पिचकारी बनाई जाएगी। और क्यों? सारी दुनिया को रंगने के लिए।
भेद भूल कर सारे पक्षी क्या करते? एक ताल में गाते। तीसरा है, ऊँचे स्वर में स्वर में कवि क्या गाता है? ऊँचे स्वर में जनगण मन अधिनायक जय, भारत भाग्य विधाता, कवि यह स्वर में गाता है। कवि कौवे और बगुले को किस रंग में रंगना चाहता है? नीले और पीले और लाल रंग में रंगना चाहता है। कविता के माध्यम से कवि क्या संदेश देता है? कविता के माध्यम से कवि यह संदेश देना चाहता है कि भेदभाव को दूर भगाओ और एकता की भावना अपनाओ। कोष्ठक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अगर कहीं मिलती बंदूक, खाली जगह, यहाँ पे आएगा बंदूक। दूसरे में आएगा कौआ बगुला जैसा होता, यहाँ आएगा बगुला होता मोर, यहाँ पे आएगा मोर। तीसरे में आएगा भेद भूल कर सारे पक्षी एक ताल में, यहाँ पे आएगा ताल में गाते। चौथा है खाली जगह शत्रु भाव को दूर भगाकर, यहाँ पे आएगा शत्रु भाव को दूर भगाकर नया रूप अपनाते। पांचवे में है फिर जंगल के बीच खड़ा हो, ऊँचे, यहाँ पे क्या आएगा ऊँचे स्वर में गाता। तो ठीक है बच्चों, मैं आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।